दोस्तो स्वागत है आप सभी को एक और मेरे बिजनस के निव आइडिया में दोस्तो गाओं में चलने वाला बिजनस बहुत बहतरिंग बहतरिंग बिजनस आज मैं लेके आया हूँ बलकि आप सभी को जो मैं बिजनस बताने वाला हूँ आज और जो बिजनस मैं आप सभी के बिच दिखा रहा हूँ ये समयलों कि ये बिजनस आप गाउं में करते हो या सहर में करते हो सबसे ज़्यादा इस बिजनस में दोस्तों प्रोफिट होती है और बिल्कुल कम लागत में ये बिजनस आप कहीं भी असानी से कर सकते हो गाउं हो या सहर हो कहीं भी आप असानी से कर सकते हो सबसे पहला जो बिजनस है दोस्तों ओ है गाउं में आजकल सबसे ज़्यादा चलने वाला बिजनस जो है ओ है अनाज मंडी जैसे आप गाउं में से किसी के यहां से घुम के गाउं में फेरी करके आप अनाज लेके अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो प्रोफिट उसमें आप अनाज खरिद लो और इकठा कर लो आपके पास गुदाम होना चाहिए और ये बिजनस बिलकुल दबा के चलेगी दूसरा बिजनस है दोस्तो और अप कहीं भी एस्टूडियो क्वल सकते हो जिसे आप फोटो बना सकते हो जुरकस कर सकते हो टू कौफी कर सकते हो ये बिजनस भी गाउं में दबा के चलती है तीसरा बिजनस जो है दोस्तो ओ है किराना सौप जदी आप गाउं में किराना सौप खोलते हो कहीं भी किराने की दुकान खोलते हो वो भी बिजनस गाउं में बहुत दबाग चलती है और हर किसी का जरूरत होती है दोस्तो बाकि आप खुद सोचो कि आपके यहां क्या चीज की दुकान नहीं है वो दुकान हम करें तकि सबसे ज़्यादा आपके यहां मार्केट सबसे पहले पकड़ लेगी आपकी दुकान चलना स्टार्ट हो जाएगी और आप अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो जो यह बिजनस है दोस्तों यह है कोस्टमेटी का अब आप समझे लो कि आजकल फैसलेटी का दुनिया है हर कोई मेकप करना चाहता है हर कोई मेकप करके इधर उदर जाता है तो ज़दी आप सहर में नहीं हो गाउं में हो अगर इसको गाउं में ही दुकान आप खोलोगे फिर भी अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो ये जो बिजनस में बता रहा हूं दोस्तों ये है मोटर रिपेरिंग का साइकिल रिपेरिंग मोटर साइकिल रिपेरिंग जदी आप इ अच्छा खासा है ये जो बिजनस है दोस्तों ये है मचली पालन का मचली पालन में भी आप अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो और इसमें कम समय में आदमी ज्यादा प्रोफिट कर सकता है ये जो बिजनस है दोस्तों ये है कपड़े का दुकान आज कल हर कोई फैसन में कपड़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका कपड़ा मचा रहे गिला नहों खराब नहों बस यह चीज का ध्यान रखना पड़ेगा यह जो बिजनस है दोस्तों यह है डेरी फॉम का जैसे आप घरों से लोगों के घरों से दूद लेते हो आप दूद लेके जदी आप कहीं लंबा खाली है कमेंट करके जरूर बताना तब तक के लिए मुझे देदो इजाज़त जय हिंद जय बाइज़